Yeah, yeah, yeah.
पिछले वीडियो में हमने एक platformer game का ये बेसिक player स्प्राइट बनाया जो कि लेफ़्ट राइट मूव करता है और jump करता है और इसमें हमने gravity सेटअप करी और jump जो है वो रिपीटेड ना हो, ये कंडीशन को चेक किया। अब इसको यूज़ करते हुए हम एक पहले एक सिंपल सा platformer game बनाते हैं। तो मैं एक और नया प्लेटफॉर्म ऐड कर रहा हूँ। इस प्लेटफॉर्म का कलर भी ब्लैक ही होगा क्योंकि हमने जो बाकी जो प्रोग्रामिंग लॉजिक बनाया है वो ब्लैक कलर के हिसाब से बनाया है। तो अभी जो हमने ये सेकंड प्लेटफॉर्म बनाया, ये गेम इस तरीके का है कि हम jump करके उसके ऊपर आ रहे हैं। और अगर अब मैं इसी को डुप्लीकेट कर देता हूँ और पोजीशन थोड़ी चेंज कर देता हूँ तो हमारा गेम जो है वो इस तरीके से हो सकता है कि हम jump करके पहले प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, फिर दूसरे में और फिर तीसरे में और फिर चौथे में और फिर पांचवें में, और यहाँ पर हम कोई विनिंग कंडीशन डाल देते हैं। तो फॉर एग्जांपल let's say मैं यहाँ पर एक ये एप्पल डाल देता हूँ और हम वापस स्प्राइट वन में के कोड में जाकर अब विनिंग कंडीशन का डिटेक्शन का की स्क्रिप्ट लिखते हैं और वो कंडीशन बेसिकली है कि ये जो स्प्राइट है जब ये एप्पल को टच करे तब जो है हम कहेंगे कि you win the game. तो यहाँ पर मैं फिर एक और when green flag clicked ला रहा हूँ क्योंकि हम चाहते हैं कि ये जो स्क्रिप्ट है ये पैरेलली प्रोसेस हो और हम कह रहे हैं कि कंट्रोल में जाके forever check the condition if sensing में जाके touching the sprite apple then looks में जाके हम कह सकते हैं फॉर एग्जांपल you win और उसके बाद हम कह रहे हैं स्टॉप द गेम. और हम ये चाहते हैं कि जब गेम शुरू हो तो ये जो हमारी player स्प्राइट है वो इस लोकेशन पर हो। तो हम मोशन में जाके कह रहे हैं go to x minus two fifteen Y one forty nine. अब हम टेस्ट करके देखते हैं।
तो ये you win और ये उसके बाद भी थोड़ी देर इसलिए कंटिन्यू कर रहा है क्योंकि वो दो सेकंड के लिए you win कह रहा है, इसलिए इसको हम ठीक कर सकते हैं। पर जो हमारा बेसिक platformer game है वो बन गया है। अब इसके बाद हम इसको और चैलेंजिंग बना सकते हैं। गेम चैलेंजिंग बनाने का एक तरीका है कि ये जो हमारे प्लेटफॉर्म्स हमने बनाए हैं, हम इनको मूव कराएँ कि ये इधर से इधर ग्लाइड होते रहें, ताकि जो इनको हमारे को हॉप करके चढ़ के एप्पल तक पहुंचना है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाए। तो इसके लिए हम अपने इस एक स्प्राइट पे जा रहे हैं, प्लेटफॉर्म के एक स्प्राइट पे जा रहे हैं और हम कह रहे हैं कि when green flag is clicked इसको हम एक पर्टिकुलर पोजीशन पे भेजते हैं। तो हम पहले उसको सेट कर देते हैं, let's say वो पोजीशन यहाँ पर है, तो हम कह रहे हैं कि go to x equals to two forty eight and y minus one hundred and thirteen और फिर हम कह रहे हैं कि ये जो है ये ग्लाइड होते हुए यहाँ आ जाए। तो यहाँ हम इसको पोजीशन करके ग्लाइड का हम ब्लॉक जो है वो यहाँ पे लगा देते हैं। तो हम कह रहे हैं कि इस पोजीशन से शुरू करके y minus one thirteen, तो यहाँ मैं y को माइनस वन थर्टीन कर देता हूँ ताकि वो स्ट्रेट लाइन में स्क्रॉल हो। और अगर अब मैं इसको ग्रीन फ्लैग क्लिक कर रहा हूँ तो ये हमारा जो प्लेटफॉर्म है ये ग्लाइड कर रहा है। ये बहुत स्पीड पे ग्लाइड कर रहा है, इसको हम स्लो करना चाहते हैं तो हम इसकी यहाँ कितने सेकंड्स के लिए ग्लाइड करे ये चेंज कर सकते हैं, और ये कितने सेकंड के लिए ग्लाइड करे ये डिटरमिन करेगा कि जो गेम है वो कितना इजी या डिफ़िकल्ट है। तो इस तरीके से जब अब हम हमारा जो platformer game है वो इस किस्म का है कि जब ये ग्लाइड कर, कर रहा है तब हमारे को इस पर चढ़ना है और इसके साथ रहना है। पर ऑफ कोर्स ये केवल एक बार ग्लाइड कर रहा है, हम चाहते हैं कि ये फॉरएवर इस पोजीशन पे ग्लाइड करता रहे एंड लाइकवाइज बाकी जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो भी अपनी अपनी लोकेशंस पे ग्लाइड करते रहें और तब हमारे को इनको हॉप करते हुए एप्पल पे पहुंचना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि हम यूज़ करेंगे क्लोन्स। तो मैं कंट्रोल में जाके कह रहा हूं कि when green flag starts forever create clones of myself, and पहला क्लोन बनेगा और उसके बाद let's say हम थोड़ी सी वेट डाल देते हैं, मे बी जब तक कि वो स्क्रॉल करके यहाँ आ रहा है तो फोर सेकेंड्स, तो let's say हम यहाँ फोर सेकेंड्स की वेट डाल रहे हैं। तो हम कह रहे हैं कि forever create a clone of myself, wait for four seconds, and then हम कह रहे हैं कि when I start as a clone go to this position and glide to this position. अगर हम इसको टेस्ट करते हैं तो हम ये कह रहे हैं कि ये इस तरीके से आएगा और फिर ये इस तरीके से ग्लाइड करेगा। ऑफ कोर्स हम चाहते हैं कि ये जो क्लोन है जब ये यहाँ पर पहुँचे तो वो अपने आप डिलीट हो जाए।
तो हम यहाँ पे कह देते हैं कि जब न्यू पोजीशन पे ग्लाइड करके पहुँच जाओ तो डिलीट दिस क्लोन, और हम चाहते हैं कि जो ओरिजिनल है वो हाइड हो और केवल क्लोन्स शो हो। तो उसके लिए हम लुक्स में जाके कह रहे हैं कि जो हमारा मेन स्प्राइट है वो हाइड हो, पर जब तो जब मैं अगर क्लिक करता हूँ तो ये हाइड हो गया, पर अब जो अगर ये है तो ये क्लोन्स में नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो हम क्लोन्स में जाके यहाँ कह रहे हैं कि when I start as a clone then show. तो ये अब इस तरीके से ये जो हमारा पहला प्लेटफॉर्म है ये ग्लाइड कर रहा है। तो इसकी वजह से अब हमारा जो प्रोग्राम है वो थोड़ा सा चैलेंजिंग हो गया है, क्योंकि अब हमारे को जब वो क्लोन ग्लाइड कर रहा है तब उस पर हमारे को चढ़ना है। और इसी तरीके से हम इस कोड को हम नेक्स्ट प्लेटफॉर्म पे भी कॉपी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर इसको कॉपी कर देते हैं। तो अब अगर मैं ये नेक्स्ट प्लेटफॉर्म पे जा रहा हूँ तो ये जो हमने कोड हम कॉपी करके लाए हैं तो ये एग्जैक्टली सेम लोकेशन पे चलेगा जो हम नहीं चाहते हैं। हम चाहते हैं कि x की लोकेशन तो ठीक है, पर जो y की लोकेशन है वो चेंज हो जाए। तो हम यहाँ पे माइनस हंड्रेड एंड थर्टीन थे, तो लेट्स से अब हम हम चाहते हैं x जो है वो अराउंड माइनस एटी सिक्स का है, तो हम यहाँ पे इसकी पोजीशन माइनस एटी सिक्स कर देते हैं। और फिर अगर इसकी जो वेट है वो भी थोड़ी डिफरेंट कर देते हैं, लेट्स से ये एवरी टू सेकेंड्स में जाएगा। तो अगर इसको मैं टेस्ट करता हूँ तो ये ये मतलब पहला जो क्लोन है वो एग्जैक्टली सेम चल रहा है। तो हम ये भी कर सकते हैं कि इसको हम कहेंगे कि ये जो स्टार्ट हो ये माइनस टू एट्टी यानी सेकंड प्लेटफॉर्म यहाँ से शुरू हो और राइट की तरफ स्क्रॉल हो। तो हम कह रहे हैं then go towards positive two eighty. तो ये फिर इस तरीके से है कि ये जो हमारा क्लोन्स हैं वो इस तरीके से चल रहे हैं। अब ये प्लेटफॉर्म्स जो हैं ये बहुत ज़्यादा पास हैं, तो हम इसको और दूर कर देते हैं, तो मे बी माइनस सिक्सटी कर देते हैं, माइनस सिक्सटी, और हमें बाकी भी इसी तरीके से ठीक करनी पड़ेगी। बट हाँ, दिस इज़ बेटर बिकॉज ये हम क्या कह रहे हैं कि जो पहला जो हमारा प्लेटफॉर्म है हम इसमें चढ़ चढ़ेंगे और हमको दूसरे प्लेटफॉर्म में ऐसे इसमें चढ़ना होगा। आ, फिर हम जो है जो हमारा थर्ड क्लोन है हम इस पे कॉपी कर लेते हैं सेम कोड, उसको और इसको भी चेंज कर सकते हैं। तो हम इसको let's say maybe positive fifty करके ट्राई करते हैं, पॉजिटिव फिफ्टी, मे बी इसकी ग्लाइड स्पीड थोड़ी चेंज कर देते हैं, फास्ट ग्लाइड कर देते हैं थ्री सेकेंड्स, और यहाँ वेट भी जो है ये मे बी वन पॉइंट फाइव सेकेंड्स कर देते हैं, टेस्ट करते हैं। तो ये जो ये प्लेटफॉर्म बहुत ही ज़्यादा ऊपर चला गया, इतनी हमारी जंप नहीं है, तो इसको हमें थोड़ा नीचे लाना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर हमारा ये प्लेटफॉर्म था माइनस सिक्सटी, तो मे बी इसको हम ज़ीरो ज़ीरो करके ट्राई करके देखते हैं।
तो ये हम पहले प्लेटफॉर्म पे चढ़ेंगे, फिर हम दूसरे पे, फिर तीसरे पे, इस तरीके से। और अगर हम अगेन चाहते हैं कि जो ये थर्ड प्लेटफॉर्म है ये दूसरी डायरेक्शन में जाए तो हम इसको प्लस टू एट्टी से माइनस टू एट्टी कर देते हैं और इसकी थोड़ी वेट बढ़ा देते हैं ताकि थोड़ा सा चैलेंजिंग हो। तो ये जब शुरू होगा तो ये थ्री और इसकी ग्लाइड स्पीड भी बढ़ा देते हैं। तो ये इस तरीके से है। So that looks much better because हमें इस पे चढ़ना होगा फर्स्ट फर्स्ट में और फिर वेट करनी होगी सेकंड में, फिर थर्ड में और फिर फोर्थ जो है उसको आ, तो अगर हम फोर्थ पे फोर्थ पे भी ये कोड कॉपी करते हैं। और फोर्थ का जो है वो हम इसकी हम पोजीशन में भी फोर्टी फोर्टी ट्राई कर सकते हैं। तो ये एग्जैक्टली सेम चल रहा है तो हम इसकी वेट बढ़ा देते हैं, इसकी ग्लाइड स्पीड भी बदल देते हैं। तो और ये अभी भी काफ़ी पास है तो मे बी हम इसको सिक्सटी सिक्सटी ट्राई कर सकते हैं। और फिर जो हमारा फाइनल है जो लास्ट हमारा प्लेटफॉर्म है, हम उस पर भी यही कोड कॉपी करके और उसको थोड़ा और चैलेंजिंग बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, कॉस्ट्यूम में जाके हम उस उसको छोटा कर सकते हैं जो प्लेटफॉर्म है। और उसका जो कोड है अगर अब हम देखते हैं तो उस इसकी हमें ये बढ़ाना पड़ेगा, तो हम कह देते हैं let's say hundred and ten hundred and ten और इसको हम उल्टा स्क्रॉल करा देते हैं माइनस टू एट्टी से प्लस टू एट्टी। तो वो जो लास्ट है वो काफ़ी चैलेंजिंग होगा, तो इसके लिए हम वेट उसकी कम कर देते हैं ताकि वो ज़्यादा क्लोन्स जो है वो ज़्यादा मिले हमारे को। तो तो अब जो ऊपर वाली जो हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं, तो इसको अब हम गेम को थोड़ा खेल के देख सकते हैं। तो हम jump करके फर्स्ट प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, सेकंड पे, थर्ड पे, थर्ड पे फोर्थ जो है उसकी हमारे को थोड़ा चेंज करनी पड़ेगी।
क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उसकी हमें डिले कम कर देते हैं मे बी टू सेकेंड्स और ग्लाइड स्पीड भी थोड़ी सी कम कर देते हैं टू सेकेंड्स। तो अब वो डुएबल लग रहा है चैलेंज। तो आप इस तरीके से इनको ट्वीक करते हुए, इसकी एक्चुअली ग्लाइड स्पीड बहुत ज़्यादा है तो इसकी ग्लाइड स्पीड हम एक्चुअली थ्री सेकेंड्स ही करते हैं, वेट वन सेकेंड कर देते हैं। तो इस तरीके से आई थिंक ये आपको बेसिक लॉजिक समझ में आ गया कि आप जो गेम को कितना इजी या डिफिकल्ट बनाना चाहते हैं वो आप जो क्लोन्स की वेट है, यानी कि कितनी फास्ट क्लोन्स आएंगे, उसको चेंज करके आप बदल सकते हो, या आप जो क्लोन की कॉस्ट्यूम है, सॉरी प्लेटफॉर्म की जो कॉस्ट्यूम है वही चेंज कर सकते हो। अगर मैं उसको छोटा कर देता हूँ तो गेम ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाएगा। और आ, इस तरीके से हमारा जो एक बेसिक platformer game है वो तैयार हो गया। इसमें ऑफ कोर्स काफ़ी चीज़ें इंप्रूव करी जा सकती हैं, क्योंकि अभी हम नीचे से भी jump कर पा रहे हैं जो कि नहीं होना चाहिए, पर एक बेसिक जो प्लेटफॉर्म है वो आपका तैयार हो गया है। और एक जो हम फाइनल चीज़ बना सकते हैं वो ये है कि जो विनिंग कंडीशन है उस उसको और इम्प्रूव कर सकते हैं। तो हम बैकड्रॉप में जाके यहाँ पर एक नई बैकड्रॉप पेंट कर देते हैं और इसमें हम टेक्स्ट में लिख देते हैं आ, किसी और कलर में, यू विन, इसका फॉन्ट बदल के ये हमारी इसको विन विन नाम लिख देते हैं इस कॉस्ट्यूम का। तो अब हम क्या कह रहे हैं कि जब हमारा जो गेम है वो शुरू होगा तो जो कॉस्ट्यूम है वो होगी, जो बैकग्राउंड है वो होगा, लुक्स में जाके हम कह रहे हैं कि switch backdrop to backdrop one, और जब ये instead of saying you win for two seconds हम यहाँ कह रहे हैं switch costume to, sorry switch backdrop to win and then stop all. तो अब मैं शुरू करता हूँ। तो ये हमारा प्लेटफॉर्म का गेम है। ये इस तरीके से हम ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे और जब हमारी विनिंग कंडीशन होगी तो ये यू विन होके गेम जो है ख़त्म हो जाएगा। तो आई होप आपको इस इन दो वीडियोस में समझ में आया कि आप एक बेसिक platformer game कैसे बना सकते हैं।